नमस्ते हिंदुस्तान, कैसे हैं आप लोग? तो बहुत लोगों को और मुझे भी कहीं ना कहीं इस बात का बहुत दुख हो रहा था कि अचानक से RIYA CHAKRABORTY एनसीबी के गिरफ्त से बाहर क्यों आ गई। हम लोगों को बहुत बुरा भी लगा था। लेकिन क्या आपको ऐसा लगता है, जरा सा भी इस बात का इल्म है कि अगर क्या मुझे और आपको सिर्फ इतना मंजूर है कि तीन से चार साल तक या उस, शायद उससे भी कम, क्योंकि वो मिडिल क्लास फैमिली जो दस लाख रुपए अफोर्ड कर सकती है एक वकील को देने के लिए, वो तीन चार साल तक भी जेल में रहेगी? नहीं। और हमें ये नहीं चाहिए कि वो दो से तीन साल तक जेल में रहे सिर्फ और सिर्फ इसलिए कि वो ड्रग्स पेडलर के साथ देखी गई या ड्रग्स रैकेट चलाती थी। हमारा मेन मकसद है उस हत्यारिन को उस कटघरे में किस, not even कटघरे में, फांसी तक पहुंचाने का, क्योंकि उसने हमारे भाई को हमसे छीन लिया, सुशांत को छीन लिया। क्योंकि जैसे सुशांत भाई के साथ क्या हुआ, जैसे लड़ाई हुई और किसके साथ बहस हुई, आठ तारीख को पार्टी में क्या हुआ, दिशा सालियान ने क्या-क्या बताया, सब कुछ उसको पता था। और इतना ही नहीं, अब जब से ये बाहर आई तो बात हुई उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, चाहे वो पड़ोसन हो, चाहे वो सुशांत की सिस्टर्स हो, मीतू दीदी और श्वेता दीदी हो, उन दोनों को भी इन्होंने नहीं छोड़ा। आपको याद होगा ब्लैक कलर की हुडी में एक्ट्रेस बिल्कुल मॉडलिंग करते हुए जीजा साली का रिश्ता खेलने ये पहले मुंबई पुलिस स्टेशन पे जाती थी और घंटों घंटे बैठकर चाय बिस्किट खा के चली आती थी। लेकिन उसी दौरान उन्होंने एक एफआईआर दर्ज करवाई थी मुंबई पुलिस में, और वो एफआईआर अगेंस्ट थी, अ, श्वेता दीदी और मीतू दीदी के, सुशांत की बहनों के नाम पर। उन्होंने बहुत बड़ा एक उनके ऊपर एक एलिगेशन लगाया था RIYA CHAKRABORTY ने कि जो मेडिसिन प्रिस्क्राइब्ड हुई थी ये दोनों बहनों के द्वारा हुई थी। सुशांत को जो मेडिसिन खाई खिलाई जाती थी जिसकी वजह से सुशांत डिप्रेशन में चले गए थे, लॉस्ट फील करते थे, वो मेडिसिन होती थी किसकी दी हुई थी, वो सुशांत की बहनों ने प्रिस्क्राइब कराई थी। इस तरीके की एलिगेशन लगाते हुए एफआईआर भी करा दिया रिया ने। और ये बात मुंबई पुलिस की बस की नहीं थी, मुंबई पुलिस के हक की नहीं थी, मुंबई पुलिस की इतनी औकात नहीं थी कि उस पर वो कोई वर्क, काम कर सके, तो सीधा-सीधा मुंबई पुलिस ने ट्रांसफर कर दिया था, ये केस सीबीआई में जाके दर्ज हो गई। लेकिन जहां वो RIYA CHAKRABORTY खुश हो रही थी कि इस तरीके का कोई एक्शन लिया जाएगा, दोनों बहनों के खिलाफ कोई एक्शन लिया जाएगा, लेकिन आज बहुत ही करारा तमाचा लगा है RIYA CHAKRABORTY के मुंह पे। सीबीआई ने बहुत जोर का थप्पड़ मारा है। जी हाँ, एक छोटी सी खुशखबरी है तो कहते हैं खुशियां बांटने से बढ़ती है। तो मेरे और आपके लिए कहीं ना कहीं एक छोटा सा चिराग, क्योंकि मुझे तो पूरा उम्मीद है इंसाफ मिलेगी, और कहीं ना कहीं अगर आप मुझे आज तक सुन रहे हो डे वन से, तो मुझे पूरा भरोसा है कि आप लोगों को भी उसी तरीके का विश्वास और एक दृढ़ निश्चय है कि भाई को इंसाफ मिलेगी, दिशा सालियान को इंसाफ मिलेगी। और इतना ही नहीं, पालघर के साधुओं की भी बारी आएगी और इसी इंसाफ की, जिस इंसाफ की हम इंतजार कर रहे हैं, उन पालघर साधुओं को भी इंसाफ मिलेगी। तो RIYA CHAKRABORTY को आज सीबीआई ने एक करारा थप्पड़ दिया है, लीगल नोटिस भेजते हुए एक लीगल तरीके से समझाया है और उन्होंने बताया है कि जो एफआईआर उन्होंने दर्ज कराई थी वो बिल्कुल बेबुनियाद है। वास्तविक से कोई लेना देना नहीं है। मतलब ये वही बात हुई कि उसकी जो मनगढ़ंत कहानी कि ऐसा हो सकता है, ऐसा होगा, मैं ऐसे फंसा देती हूँ, उनको जेल हो जाएगा, समन हो जाएगा, बहनों को परेशानी होनी पड़ेगी, तो दुनिया बहुत दूसरे एंगल से सोचेगी, तो मैं एक अकेली सस्पेक्ट मैं ही क्यों रहूँ, उनको भी सस्पेक्ट बना देती हूँ कि जो मेरे फेवर में जो लोग बोल रहे हैं, जो रिया के फेवर में बोल रहे हैं, जिनको लगता है कि रिया और उनके परिवार के साथ बहुत जाती हो रही है, तो वो जस्टिस फॉर रिया भी जो बात चलाने वाले जो लोग हैं उनको कहीं ना कहीं एक चीज़ मिल जाएगी कि भाई ये चीज़ें बहनें भी तो कर सकती हैं। इस तरीके की चीज़ों को दिमाग में डालने के लिए बहुत सोची समझी साजिश थी, एक तरह से एक साजिश के तहत ये एस, एक एफआईआर कराई गई थी RIYA CHAKRABORTY के द्वारा। लेकिन आज सीबीआई ने पलट कर जवाब दिया उसको और कहते हैं ना पटक कर मारा उसको, ये कहते हुए कि ये बुनियाद बहुत झूठा है, इस एफआईआर का कोई लेना देना नहीं है, एफआईआर रद्द कर दी जाती है और उन बहनों के ऊपर कोई एलिगेशन साबित नहीं होता है और ये बिल्कुल झूठा है, मतलब कि बिल्कुल कैंसिल, रद्द, मतलब सीबीआई का बहुत जबरदस्त तमाचा पड़ा है। और किस तरीके से सीबीआई अब इस केस में काम कर रही है और किस तरीके से कहां तक केस मुड़ रही है और एक एक एंगल को कितनी बारीकी से देखी जा रही है, किस चीज़ को रद्द करना है और किस चीज़ पे कंटिन्यू काम करना है, कार्यवाही करनी है, इस चीज़ों को और इस चीज़ से हम समझ सकते हैं कि देर से सही बट जस्टिस तो हमें ज़रूर मिलेगा और भाई को इंसाफ ज़रूर मिलेगी। तो दोस्तों एक और बहुत बड़ी खबर आ रही है, जैसे आप सभी को पता होगा रिपब्लिक चैनल के अलावा जितने भी बिकाऊ और दलाल चैनल है जिनके घर अटैची पहुंची थी, उन्होंने भाई के मरने के बाद तक उनको नहीं छोड़ा। अगर आपको याद होगा जी न्यूज़ ने एक इस तरीके की भी न्यूज़ चलाई थी कि बिहार का बेटा मुंबई में फेल हो गया। आज उन्होंने आज एक लिखित माफीनामा दिया है। लिखित माफीनामा में बोला है कि इस टैगलाइन को चलाने के लिए मैं बहुत शर्मिंदा हूं। अगर ये बोलकर माफीनामा मांगते तो शायद मैं और आप इस बारे में आज डिस्कस नहीं कर रहे होते। लेकिन उस माफीनामा के में स्पेशली कुछ चीजें मेंशन की गई हैं, जरा इस पे ध्यान दीजिएगा कि जो सुशांत का आत्महत्या हुआ है, आत्महत्या के को लेकर हमने जो ये टैगलाइन चलाई थी, इस पर हमें खेद है और ये हमारा माफीनामा है, हमसे गलती हो गई। तो ध्यान दीजिए, आत्महत्या इस चीज को एक suspicious murder, under investigation process या कुछ और भी नाम दिया जा सकता था, लेकिन उन्होंने क्लियरली मेंशन किया कि ये आत्महत्या पे जो उन्होंने टैगलाइन चलाई सुशांत के, इसके लिए उन्हें खेद है। इतना ही नहीं, इंडिया टुडे ने भी इन्होंने अगर आत्महत्या बोला तो इन्होंने सुसाइड बोल के एक माफीनामा दे दिया है। तो ये माफीनामा और एक तरफ एक हजार एडिटोरियल चीफ टीम जितने पूरे पत्रकारों पे एफआईआर, इन सब का क्या एक मतलब किस तरीके की प्लॉटिंग हो रही है कि ये जो चैनल्स हमेशा से जो अगेंस्ट में रहे हैं, आज वो सुशांत के लिए माफी मांगते फिर रहे हैं आत्महत्या का टैग लगा के। तो ये सारे चैनल जो मिलकर आत्महत्या आत्महत्या कर रहे हैं, तो सीबीआई कार्रवाई किसके लिए कर रही है? सीबीआई लड़ किसके लिए रही है? सीबीआई आखिर इंसाफ किसको दिलाना चाहती है? हम किसके लिए बातें करते हैं जब ये चैनल वाले खुलेआम आत्महत्या आत्महत्या करते हैं? विकीपीडिया खुलेआम लिखती है कि सुसाइड हुई है, उन्होंने अपने आप को टांग लिया है, अपने आप को मार लिया है, इस तरीके की बातें होती है। ताकि इन लोगों को कोई बताए कि इस तरीके की बातें हमारे जैसे लोगों के दिमाग को तो नहीं घुमा सकती। दोस्तों, मुझे तो पूरा भरोसा है कि सुशांत को इंसाफ मिलेगी। मैं डे वन से बोलते आई हूँ, जैसे लास्ट में मैं आपको पहले भी बोलते आई हूँ कि जो डे वन से जो मोटिवेशन, जो हिम्मत, जो जुनून, जो एक विश्वास था, उसको कायम रखिए। क्योंकि हम लोगों को तोड़ने के लिए जितने लोग आए थे, जो लोग बोल रहे थे, हम लोगों का मजाक उड़ा रहे थे, वो लोग निकल लिए। चाहे वो स्वरा भास्कर हो, चाहे वो सोनू सूद हो, जो हमें जर, सर्कस का जोकर कहते नहीं थकते थे, चाहे वो स्वरा भास्कर हो, सोनम कपूर हो, या बहुत बड़े बड़े लोग आए, लेकिन आपने ध्यान नहीं दिया कि जो बोलने वाले लोग थे वो निकल गए, जो इंसाफ दिलाने के लिए खड़े हैं वो आज भी वहीं खड़े हैं और शायद तब तक खड़े रहेंगे जब तक हमारे भाई को इंसाफ नहीं मिल जाता। तो ये आज तक, ज़ी न्यूज़, इंडिया टुडे और इस तरीके के लोग क्या कहते हैं, इससे हमें कोई मतलब नहीं है। और वहीं RIYA CHAKRABORTY की जो एक करारा जवाब मिला है सीबीआई की तरफ से, जो थप्पड़ पड़ा है, शायद ये कहते हैं ना जोर का झटका धीरे से लगा, तो ये अभी दीपावली से पहले की एक गिफ्ट है। और दीपावली का जो बड़ा पटाखा, बड़ा बम है, एक तो ये फुलझड़ी है, कहते हैं ना एक फुलझड़ी से शुरुआत की गई है, तो अभी तो बड़ा दिवाली का पटाखा, बड़ा बम फूटना बाकी है ये RIYA CHAKRABORTY के लाइफ में। तो देखिए आगे कैसे ये चीज़ किस तरीके का मोड़ लेता है और ये दिवाली ये बाहर मनाती है या अंदर मनाती है, बहुत जल्दी मैं शेयर करूंगी आपसे, क्योंकि उम्मीद थोड़ा कम नज़र आ रहा है दिवाली बाहर मनाते हुए, नहीं दिख रही है मुझे RIYA CHAKRABORTY. और भाई को तो इंसाफ मिलेगी। इसके लिए आपका क्या कहना है, प्लीज़ मेक श्योर कि आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा। और बहुत लोग हैं जो बहुत खुश होते हैं आप मेरे वीडियो को डिसलाइक करके, उनके लिए एक मैसेज, आपके डिसलाइक करने से सुमन पांडे की हिम्मत को जरा सा फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि मेरे साथ आज बहुत लोग हैं। तो जो डिसलाइक करते हैं करते रहे, आप लाइक करके इनको जवाब जरूर दीजिएगा। Thank you so much. जय हिंद।